नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको महाशिवरात्रि की एक गरीब माँ बेटे की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिए। अब सुनिए ये कहानी। किसी गांव में एक लक्ष्मी नाम की औरत रहती थी। उसके एक पुत्र भी था जिसका नाम शंभू था। लक्ष्मी बहुत ही गरीब थी। कभी-कभी तो उनके यहाँ खाने तक को कुछ नहीं रहता था। वह भगवान शिव की भक्त थी। वह हर शिवरात्रि को व्रत रखा करती थी। एक बार की बात है, महाशिवरात्रि का दिन आया था। लक्ष्मी ने व्रत रखा था। वह शिवरात्रि के दिन पूजा करने मंदिर जाती है। गांव में ही भगवान शिव का एक बहुत बड़ा मंदिर था। उस मंदिर में एक पुजारी रहते थे। वो पुजारी ही मंदिर की साफ सफाई तथा देखभाल करते थे। सब लोग शिवरात्रि की पूजा करने मंदिर जा रहे थे। लक्ष्मी भी मंदिर गई। उसके पास चढ़ाने के लिए भी ज्यादा कुछ नहीं था और वह इतनी गरीब थी कि उसकी साड़ी भी फटी हुई थी। जब लक्ष्मी पूजा करने मंदिर जाने लगी तो मंदिर के पुजारी ने कहा, तुम मंदिर में पूजा नहीं कर सकती, तुम इतनी गरीब हो, तुम्हारे कपड़े फटे हैं, इन कपड़ों में तुम मंदिर में नहीं जा सकती। लक्ष्मी बहुत दुखी हो जाती है। फिर लक्ष्मी मंदिर की सीढ़ियों पर ही शिवरात्रि की पूजा करती है। पूजा करने के बाद वह अपने घर चली जाती है। अब हर शिवरात्रि पर लक्ष्मी मंदिर की सीढ़ियों पर ही पूजा किया करती थी। एक बार फिर महाशिवरात्रि का त्योहार आया। अब लक्ष्मी का बेटा थोड़ा बड़ा हो गया था। उनके घर खाने को कुछ नहीं था। तो लक्ष्मी ने अपने बेटे से कहा, बेटा आज महाशिवरात्रि है, इसलिए आज मेरे साथ तुम भी व्रत रख लो। शंभू ने अपनी माँ की बात मान ली और उसने भी शिवरात्रि का व्रत रख लिया। अब दोनों माँ बेटा मंदिर शिवरात्रि की पूजा करने गए, लेकिन शंभू को नहीं पता था कि उसकी माँ मंदिर के अंदर नहीं जाती, बल्कि मंदिर की सीढ़ियों पर ही पूजा करती है। वह माँ से आगे मंदिर के अंदर चला गया। माँ सीढ़ियों पर अपनी पूजा करने लगी। शंभू अंदर जाकर पूजा करने लगा। तभी पुजारी ने उसे देख लिया तो उसे डांटने लगा और उसे मारकर मंदिर से बाहर निकाल दिया। शंभू अपनी माँ के पास आता है और देखता है कि उसकी माँ सीढ़ियों पर पूजा कर रही है।
माँ, आप सीढ़ियों पर पूजा क्यों करती हो? मैं मंदिर के अंदर गया तो मुझे भी पुजारी ने मारकर भगा दिया। माँ, ऐसा क्यों? तब माँ ने कहा, बेटा, हम गरीब हैं, इसलिए। तब माँ बेटे भगवान से प्रार्थना करते हैं, हे भगवान, हमें इतना गरीब क्यों बनाया? क्या हमारी भक्ति सच्ची नहीं है? भगवान, आपने ऐसा क्यों किया? भगवान शिव उनकी प्रार्थना सुन रहे थे। तब भगवान शिव एक बूढ़े बाबा का रूप रखकर रास्ते में एक वृक्ष के नीचे बैठ जाते हैं। माँ बेटे दोनों घर जाते हैं। माँ आगे निकल जाती है और शंभू पीछे रह जाता है। उन बूढ़े बाबा को देखता है और उनसे पूछता है, बाबा, आपने भी महाशिवरात्रि का व्रत रखा है? बूढ़े बाबा ने कहा, हाँ बेटा, मैंने भी महाशिवरात्रि का व्रत रखा है। तब शंभू ने कहा कि सब लोग तो पूजा करने मंदिर जाते हैं, लेकिन आप पेड़ के नीचे बैठकर पूजा क्यों कर रहे हो? तब बाबा ने कहा, बेटा, तुम भी तो मंदिर की सीढ़ियों पर पूजा करते हो। तब उसने कहा, हाँ बाबा, मेरी माँ मंदिर की सीढ़ियों पर ही पूजा करती है। मैं मंदिर में गया तो पुजारी ने मुझे मारकर भगा दिया। बाबा, मेरी माँ तो ज्यादातर घर पर ही पूजा करती है। बाबा, आज मेरी माँ भूखी है, हमारे घर तो खाने को भी कुछ नहीं है। तब बाबा ने कहा, बेटा, मेरे पास एक थैला है, इसमें कुछ फल हैं, इसमें से फल निकालकर तुम खा लो और अपनी माँ को भी ले जाना। शंभू ने थैले में से फल निकालकर खुद पेट भरकर खाए और अपनी माँ के लिए भी ले जाने लगा। तब बाबा ने कहा कि बेटा, इस थैले में थोड़े से चावल भी हैं, तुम उन्हें भी ले जाओ। शंभू ने चावल की पोटली भी ले ली और अपने घर चला गया। घर जाकर फल और चावल उसने अपनी माँ को दे दिए। माँ ने पूछा, बेटा, ये सब कहाँ से लाए हो? तब उसने उन बाबा के बारे में अपनी माँ को बताया। फिर लक्ष्मी ने चावल को पीसकर उसकी दो रोटी बनाई। उसने दो रोटी बाबा के लिए भेज दी। शंभू रोटी लेकर बाबा के पास गया। बाबा से उसने कहा, बाबा, माँ ने आपके लिए रोटी भेजी है। तब बाबा ने पूछा, तुम्हारी माँ ने रोटी खाई? तो उसने कहा, नहीं, मेरी माँ ने रोटी नहीं खाई। तब बाबा ने उसमें से एक रोटी ली और उसमें से आधी रोटी खुद खाई और आधी शंभू को खिला दी और एक रोटी देकर शंभू से कहा, ये अपनी माँ को दे देना और कहना कि बाबा आधी ही रोटी खाते हैं, मैं तुम्हारी माँ से बहुत प्रसन्न हूँ। तुम सुबह अपनी माँ को भी अपने साथ लेकर आना, मुझे उन्हें कुछ देना है। शंभू घर जाकर सारी बात अपनी माँ को बताता है। फिर सुबह लक्ष्मी ने उन चावल से रोटी बनाई और रोटी लेकर दोनों माँ बेटा उन बाबा के पास गए और बाबा को भोजन कराया। फिर बाबा ने लक्ष्मी से कहा, बेटी, हम तुम्हें कुछ देना चाहते हैं। फिर बाबा एक सुंदर सी गाय बछड़ा उसे देते हैं। दोनों माँ बेटा बहुत खुश होते हैं। बाबा एक बूटी भी उसे देते हैं और कहते हैं कि यह गाय को खिला देना। फिर वो लोग गाय लेकर घर चले जाते हैं। घर आकर वो बूटी लक्ष्मी गाय को खिला देती है। गाय बहुत सारा दूध देने लगती है। उस गाय का दूध चमत्कारी था। उसे कोई भी पीता तो उसकी कितनी भी पुरानी बीमारी क्यों ना हो, ठीक हो जाती थी। अब उनका दूध हर कोई लेने लगा। एक बार की बात है, मंदिर के पुजारी दूध लेने आए। पुजारी ने जैसे ही दूध पिया, उनके शरीर में बहुत खुजली होने लगी। वो उन दोनों को डांटने लगा कि तुमने कैसा दूध पिला दिया मुझे। सब गांव वाले इकट्ठे हो गए और सब पुजारी को ही भला बुरा कहने लगे। फिर पुजारी मंदिर में गया और भगवान से प्रार्थना करने लगा, हे भगवान, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? तब भगवान शिव बाबा के रूप में आए और कहा, पुजारी, तुमने शिवरात्रि के दिन उस बच्चे को पूजा नहीं करने दी और उसे मारकर भगा दिया। यह सब उसी का फल है। तब पुजारी ने भगवान शिव से क्षमा याचना की। भगवान शिव की कृपा से वह माँ बेटे खुशी खुशी रहने लगे। जय हो भगवान शिव की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।